नमस्कार दोस्तों, बंगाल की खाड़ी में बना साइक्लोनिक सर्कुलेशन, बिहार झारखंड समेत 15 राज्यों में भारी बारिश का अलर्ट। Weather Forecast, भारत के अधिकांश राज्यों में आज बारिश की संभावना है। मौसम विभाग ने कहा है कि बिहार, झारखंड, यूपी, पश्चिम बंगाल समेत कई और राज्यों में भारी बारिश हो सकती है। एक नज़र डालते हैं पूरे देश में आज कैसा रहेगा मौसम। Weather Forecast, देश के कई राज्यों में मानसून की वापसी शुरू हो गई है। हालाँकि अभी भी बिहार, झारखंड, ओडिशा, पश्चिम बंगाल समेत कई और राज्यों में बारिश हो रही है। वहीं बंगाल की खाड़ी में एक निम्न दबाव का क्षेत्र बना हुआ है। मौसम विभाग ने कहा है कि इसके प्रभाव से कई राज्यों में बारिश की संभावना है। आईएमडी ने कहा है कि मध्य बंगाल की खाड़ी पर चक्रवाती परिसंचरण के प्रभाव से पश्चिम मध्य बंगाल की खाड़ी और इससे सटे उत्तर पश्चिम में उत्तरी आंध्र प्रदेश और दक्षिण ओडिशा के तटों पर एक निम्न दबाव का क्षेत्र बन गया है। विभाग ने पंद्रह राज्यों में बारिश होने की बात कही है। एक नज़र डालते हैं पूरे देश में आज कैसा रहेगा मौसम। दिल्ली में आज कैसा रहेगा मौसम। दिल्ली में बीते दो तीन दिनों से बारिश नदारद है। बारिश नहीं होने के कारण दिल्ली एनसीआर में लोग उमस भरी गर्मी से बेहाल हैं। हालाँकि बुधवार को मौसम विभाग ने दिल्ली के आसमान में बादल छाए रहने की बात कही है। विभाग ने कहा है कि दिल्ली एनसीआर में एक दो दिन बारिश की संभावना नहीं है। यूपी में बारिश का दौर जारी। यूपी के कई हिस्सों में बारिश जारी है। मौसम विभाग ने कहा है कि आने वाले दिनों में प्रदेश में बारिश का दौर जारी रहेगा। मौसम विभाग ने येलो अलर्ट जारी किया है। मौसम विभाग ने कहा है कि आज प्रदेश में बारिश के साथ साथ तेज हवा भी चल सकती है। आईएमडी ने कहा है कि बंगाल की खाड़ी में बने साइक्लोनिक सर्कुलेशन का असर यूपी में भी पड़ सकता है। ओडिशा में 20 जिलों में बारिश की आशंका। बंगाल की खाड़ी के ऊपर बने निम्न दबाव के कारण ओडिशा में भी आने वाले कुछ दिनों तक बारिश होगी। मौसम विभाग ने कहा है कि 20 जिलों के अधिकांश स्थानों पर भारी बारिश हो सकती है। मौसम विभाग ने बुधवार को राज्य के 20 जिलों में अलग अलग स्थानों पर गरज चमक के साथ मूसलाधार बारिश होने का अनुमान जताया है। चक्रवाती परिसंचरण के प्रभाव से 26 सितंबर तक सुंदरगढ़, झारसुगुड़ा, बारगढ़, संबलपुर, देवगढ़, अंगुल, ढेंकनाल, क्योंझर, मयूरभंज, बालासोर, भद्रक, जाजपुर, केंद्रपाड़ा, कटक, जगतसिंहपुर, पुरी, खुर्दा, नयागढ़, गंजम और गजपति में भारी बारिश होने की संभावना है। पश्चिम बंगाल में अगले दो तीन दिनों में कई स्थानों पर भारी बारिश का अनुमान। बंगाल की खाड़ी के ऊपर बने निम्न दबाव के क्षेत्र के कारण अगले दो या तीन दिनों के दौरान पश्चिम बंगाल के अधिकांश स्थानों पर हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है। मौसम विभाग ने दार्जिलिंग और कलिम्पोंग जिलों के संवेदनशील क्षेत्रों में भूस्खलन की भी चेतावनी दी है। मौसम विभाग ने कहा कि निम्न दबाव के क्षेत्र के कारण 26 सितंबर तक दक्षिण बंगाल के कई जिलों में और अगले दिन तक उत्तर बंगाल में भारी बारिश होने का अनुमान है। हिमाचल प्रदेश के कुछ जिलों में बारिश की संभावना। हिमाचल प्रदेश में पिछले तीन दिनों से मौसम शुष्क ही बना हुआ है। हालाँकि अभी भी राज्य में तेईस सड़कें अभी भी यातायात के लिए बंद हैं। राज्य आपातकालीन परिचालन केंद्र ने कहा है कि कांगड़ा में अधिकतम दस सड़कें, मंडी में छह, कुल्लू में चार, शिमला में दो और सिरमौर जिले में एक सड़क बंद है। मौसम विभाग ने बुधवार और गुरुवार को राज्य के बारह में से छह जिलों में अलग अलग स्थानों पर आंधी चलने और बिजली गिरने का येलो अलर्ट भी जारी किया गया है।
झारखंड वेदर, तीन घंटे में पाँच मौसम चेतावनी, रांची समेत झारखंड के पंद्रह जिलों में वर्षा वज्रपात का अलर्ट। झारखंड वेदर, मौसम केंद्र ने तीन घंटे में पाँच माइनस पाँच अलर्ट जारी कर कहा है कि रांची समेत झारखंड के पंद्रह जिलों में दो माइनस तीन घंटे में वज्रपात के साथ वर्षा होगी। झारखंड वेदर अलर्ट, झारखंड की राजधानी रांची समेत चौदह जिलों में अगले कुछ घंटों में मेघ गर्जन एवं वज्रपात के साथ वर्षा होने की प्रबल संभावना है। भारत मौसम विज्ञान विभाग आईएमडी के रांची स्थित मौसम केंद्र की ओर से यह जानकारी दी गई है। मौसम विभाग ने तीन घंटे में जारी की वर्षा वज्रपात की पाँच चेतावनी। मौसम केंद्र ने तीन घंटे में पाँच माइनस पाँच अलर्ट जारी किए हैं। तीन येलो अलर्ट और दो ऑरेंज अलर्ट जारी हुआ है। मौसम विभाग ने शाम को पाँच बज के अड़तालीस मिनट बजे पहला अलर्ट जारी किया। मौसम विभाग की चेतावनी, फिर बदलेगा मौसम, 27 सितंबर को भारी बारिश, तूफान से होगी भारी तबाही।
इसमें कहा कि चेतावनी।
IMD big alert heavy rain in September, destruction due to storm. मौसम विभाग ने तीन दिनों के बाद भारी बारिश का अलर्ट जारी किया है। मौसम वैज्ञानिक के पूर्वानुमान में ज्योतिष शास्त्र का अध्ययन भी शामिल है, जिसके अनुसार हथिया नक्षत्र में चलने वाला तूफान और बारिश तबाही लेकर आएगा। IMD big alert heavy rain in September, destruction due to storm. मौसम वैज्ञानिक मौसम के पूर्वानुमान के पहले अब विज्ञान के साथ प्राचीन काल में प्रचलित ज्योतिष शास्त्र का भी अध्ययन करेंगे। पुरानी पद्धति और वैज्ञानिक आंकड़ों के तालमेल से मौसम की भविष्यवाणी करने की योजना है। मौसम वैज्ञानिक पुरानी पद्धतियों के साथ मेलजोल बढ़ाने पर काम कर रही हैं। सीएसए कानपुर के कृषि मौसम वैज्ञानिक डॉक्टर एस एन सुनील पांडे ने साइक्लोन ट्रैकर, चक्रवाती तूफान जॉन से तबाही, भारी बारिश की चेतावनी, 155 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलेगी हवा। साइक्लोन ट्रैकर, मौसम विभाग के अधिकारियों ने चेतावनी जारी कर लोगों से अलर्ट रहने को कहा है। विभाग ने निचले इलाकों में रहने वाले लोगों से अपील की है कि वो सुरक्षा के लिए किसी ऊंचे स्थान की तलाश करें। साइक्लोन ट्रैकर, एक और समुद्री तूफान तट पर कहर बरसाने आ रहा है। बीते दिनों चीन, फिलीपींस, वियतनाम समेत कई देशों में साइक्लोन यागी और बेबनिका तूफान ने जमकर तबाही मचाई थी। अब एक बार फिर तबाही मचाने चक्रवाती तूफान जॉन आ रहा है। चक्रवाती तूफान जॉन कैटेगरी तीन का साइक्लोन है। इसे आखिरी बार मैक्सिको के प्रशांत तट से दूर पुंटा माल्डोनाडो के दक्षिण में देखा गया था। मंगलवार को यह अपने पूर्वानुमानित भूस्खलन से पहले मैक्सिको के ओक्साका की ओर बढ़ रहा है। अमेरिकी के नेशनल हरिकेन सेंटर ने कहा कि जॉन पिछले कुछ घंटों में तेजी से मजबूत हुआ है। तूफान के कारण 155 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं चल रही हैं। भारी तबाही की आशंका। मौसम विभाग के अधिकारियों ने चेतावनी जारी कर लोगों से अलर्ट रहने को कहा है। विभाग ने निचले इलाकों में रहने वाले लोगों से अपील की है कि वो सुरक्षा के लिए किसी ऊंचे स्थान की तलाश करें। लोगों को समुद्री इलाकों से हटाकर रिलीफ कैंप में शिफ्ट किया जा रहा है। विभाग का अनुमान है कि, कि तूफान भयानक रूप ले सकता है। इसके कारण चलने वाली विनाशकारी तूफानी हवाएं जानलेवा हो सकती हैं। भारी बारिश और समुद्री लहरों से बाढ़ भी आ सकती है। तूफान जॉन के कारण अगले कुछ दिनों तक मैक्सिको समेत कई और इलाकों में जेद बारिश और बाढ़ की स्थिति आ सकती है। तूफान को लेकर अलर्ट जारी। इधर राष्ट्रीय नागरिक सुरक्षा एजेंसी ने तूफान जॉन को लेकर रेड अलर्ट जारी किया है।
आम लोगों से घरों के अंदर रहने की अपील की गई है। एसोसिएटेड प्रेस की एक रिपोर्ट के अनुसार ओक्साका के गवर्नर ने कहा कि राज्य सरकार ने 3000 लोगों को खतरे वाली जगह से निकालकर सुरक्षित जगहों पर पहुँचाया है। तूफान को देखते हुए 80 आश्रय स्थल बनाए गए हैं। यूएस नेशनल हरिकेन सेंटर ने कहा है कि मंगलवार की सुबह तक जॉन कमजोर होकर टाइप दो कैटेगरी का तूफान बन गया है। वहीं अमेरिकी के राष्ट्रीय तूफान केंद्र ने कहा है कि धीमी गति से आगे बढ़ रहे तूफान जॉन के कारण आगामी सप्ताह में दक्षिण पश्चिम मैक्सिको के तटीय भागों में बहुत भारी बारिश होगी। साइक्लोन ट्रैकर, बेबनिका तूफान ने चीन में मचाई थी तबाही। हाल के दिनों में चीन, फिलीपींस, वियतनाम सहित भारत में कई साइक्लोन आए। बीते दिनों चीन के शंघाई शहर बेबनिका तूफान ने जोरदार तबाही मचाई थी। पिछले 75 साल में ये चीन में आया सबसे ताकतवर तूफान था। इस तूफान के कारण जनजीवन ठप हो गया था। तूफान के कारण 42 मीटर प्रति सेकंड की रफ्तार से हवा चली थी। मौसम विभाग की चेतावनी, फिर बदलेगा मौसम, 27 सितंबर को भारी बारिश, तूफान से होगी भारी तबाही। IMD big alert heavy rain in September, destruction due to storm. मौसम विभाग ने तीन दिनों के बाद भारी बारिश का अलर्ट जारी किया है। मौसम वैज्ञानिक के पूर्वानुमान में ज्योतिष शास्त्र का अध्ययन भी शामिल है, जिसके अनुसार हथिया नक्षत्र में चलने वाला तूफान और बारिश तबाही लेकर आएगा। IMD big alert heavy rain in September, destruction due to storm. मौसम वैज्ञानिक मौसम के पूर्वानुमान के पहले अब विज्ञान के साथ प्राचीन काल में प्रचलित ज्योतिष शास्त्र का भी अध्ययन करेंगे। पुरानी पद्धति और वैज्ञानिक आंकड़ों के तालमेल से मौसम की भविष्यवाणी करने की योजना है। मौसम वैज्ञानिक पुरानी पद्धतियों के साथ मेलजोल बढ़ाने पर काम कर रही हैं। सीएसए कानपुर के कृषि मौसम वैज्ञानिक डॉक्टर एस एन सुनील पांडे ने ये जानकारी दी। उन्होंने बताया कि आज भी पंचांग में वर्षा का योग पंचांग बनाते समय ही बता दिया जाता है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार नक्षत्र कुछ और ही इशारा कर रहे हैं, जिसमें वर्षा का आधार जल स्तंभ के रूप में बताया गया है, जिसमें वर्षा को आकृष्ट करने के लिए यज्ञ बहुत ही महत्वपूर्ण है। अन्नाद भवंती भूतानि पर्जन्यात्म संभव, अर्थात वायु और बादलों का परस्पर संबंध होता है। आकाशमंडल में बादलों को हवा ही संचालित करती है, इसलिए वायुमंडल में वर्षा और स्थान विशेष में वर्षा करने में महत्वपूर्ण योगदान होता है। IMD big alert heavy rain in September, destruction due to storm. Doctor S N Sunil Pandey ने बताया कि ज्योतिष शास्त्र के अनुसार सितंबर माह में अच्छी बारिश का योग बना है। इस महीने हस्त नक्षत्र यानी हथिया लगेगा। हथिया नक्षत्र में भारी बारिश की संभावना रहती है। 27 सितंबर से भारी बारिश के योग बन रहे हैं। इस दौरान चलने वाली तूफानी हवाओं से जंगल, पेड़, पर्वत के शिला, मकान आदि को उखाड़ फेंकने की ताकत होती है। ये नक्षत्र भी कराते हैं बारिश। IMD big alert heavy rain in September, destruction due to storm. Doctor S N Sunil Pandey ने बताया कि वर्षा को जानने के लिए ज्योतिष विज्ञानियों ने नक्षत्रों पर विशेष विचार किया है, जिनके अनुसार आर्द्रा, पुनर्वसु, पुष्य, आश्लेषा, मघा, पूर्वा फाल्गुनी, उत्तरा फाल्गुनी, हस्त, चित्रा आदि बारिश करने वाले नक्षत्र हैं। लेकिन यह वर्षा कब तक जारी रहती है? जब तक सूर्य और गुरु एक राशि में हों। गुरु और बुध के एक राशि में होने तक वर्ष जारी रहती है और ये तब तक जारी रहती है जब तक बुध या गुरु में से कोई एक अस्त न हो जाए।
Change in weather from today evening मौसम विभाग के फर्रुखाबाद में आज मौसम से परिवर्तन आएगा। सुबह बादल गरजने के साथ तेज हवा भी चलने की संभावना है। झमाझम बारिश हो सकती है। रात में भी बारिश का सिलसिला बना रहेगा। आगामी 26 सितंबर को तापमान में कमी आएगी। दोपहर में गरज चमक के साथ बारिश होने का पूर्वानुमान है। 25 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवा चल सकती है। रात में भी झमाझम बारिश होगी, जिससे भीषण गर्मी, उमस से लोगों को राहत मिलेगी। Change in weather from today evening मौसम विभाग के अनुसार आज का अधिकतम तापमान 32 डिग्री और न्यूनतम 26 डिग्री रहने का अनुमान है। सुबह गरज के साथ आंधी पानी का अलर्ट जारी किया गया है। पूर्व और दक्षिण पूर्व दिशा से आने वाली हवाएँ मौसम को प्रभावित करेंगी। 50 प्रतिशत बारिश होने का अनुमान है। रात को भी बारिश होने का की जानकारी दी गई है। इस दौरान 15 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवा चल सकती है। 50 प्रतिशत बारिश होने की संभावना है। कैसा रहेगा फर्रुखाबाद में 26 सितंबर का मौसम? Change in weather from today evening मौसम विभाग ने दोपहर को बारिश होने का अलर्ट जारी किया है, जिसके अनुसार बृहस्पतिवार का अधिकतम तापमान 31 डिग्री और न्यूनतम 25 डिग्री रहने का अनुमान है। पूर्व और दक्षिण पूर्व दिशा से आने वाली हवाएँ मौसम को प्रभावित करेंगी। 20 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवा चल सकती है। 50 प्रतिशत बारिश होने का अनुमान जाहिर किया गया है। रात को भी मौसम में परिवर्तन आएगा। देर रात झमाझम बारिश होने की संभावना है। इस दौरान 15 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवा भी चल सकती है। हैवी रेन अलर्ट, राज्य में आज शाम मौसम फिर करवट लेगा। पिछले दो तीन दिन से उत्तराखंड के अधिकांश जिलों में धूप खिली हुई है। हालाँकि पहाड़ के कई जिलों में आज सुबह से ही हल्के बादल भी छाए हुए हैं। सितंबर आखिरी चरण में मौसम खूब करवट ले रहा है। आईएमडी ने आज यानी सोमवार शाम को राज्य के पर्वतीय जिलों में आसमानी बिजली कड़कने के साथ ही हल्की बारिश का अलर्ट किया है। हालाँकि मैदानी इलाकों में आज और कल मौसम शुष्क बने रहने की संभावना है। आईएमडी के मुताबिक 25 और 26 सितंबर को राज्य में यूएस नगर और हरिद्वार जिले को छोड़ शेष सभी जनपदों में जमकर बारिश की संभावना बन रही है। मानसून विदाई से पहले दिखाएगा उग्र रूप। मानसून विदा होने से पूर्व राज्य में उग्र रूप दिखा सकता है। राज्य में 25 सितंबर से दो दिन बारिश होने से तापमान पर असर देखने को मिलेगा। आईएमडी ने इन दो दिन भारी बारिश का येलो अलर्ट जारी किया है। इससे पहले दो दिन धूप खिलने से गर्मी खूब परेशान करेगी, खासकर मैदानी इलाकों में उमस भरी गर्मी।